Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 12th के विस्टास बुक से The Tiger King स्टोरी पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये कहानी महाराजा जंग जंग बहादुर के बारे में है, जो कि प्रतिबंधपुरम में रहा करते थे। कुछ एस्ट्रोलॉजर्स थे जिन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि उनका फ्यूचर कुछ अजीब होने वाला है, और ये प्रेडिक्शन तब हुआ था जब वो दस दिन का था। एस्ट्रोलॉजर्स ने कहा कि एक दिन ये बच्चा टाइगर के द्वारा मारा जाएगा, और ये बात सुनते ही आश्चर्यचकित करने वाली एक बात थी कि दस दिन का जो छोटा सा बच्चा था वो बोल पड़ा और वो कह दिया कि अब टाइगर्स को अवेयर रहना होगा क्योंकि ये जन्म ले चुका है, और जैसे कि रॉयल चिल्ड्रन रॉयल खानदान में ग्रो होते हैं उस तरीके से वो ग्रो होगा। सफेद गाय का दूध पिएगा और उसको देखभाल करने के लिए एक अंग्रेज रहेगी और वो इंग्लिश मूवीज भी देखा करेगा। जब वो बीस साल का हुआ तो उसके सर पे राजा का मुकुट आ गया, मतलब उसे राजा बना दिया गया। और उसके पश्चात उसको वो प्रेडिक्शन के बारे में पता चला आखिर में उसकी मृत्यु कैसे होगी। क्योंकि एस्ट्रोलॉजर्स पहले ही बोल चुके होते हैं कि उसकी मृत्यु टाइगर से होगी, इसलिए उस बात को वो गलत साबित करने के लिए राजा बनने के बाद वो एक के बाद एक, एक के बाद एक सब टाइगरों को मारना स्टार्ट कर दिया। एस्ट्रोलॉजर का प्रेडिक्शन ये भी था कि अगर निन्यानवे टाइगर वो मार लेता है और अगर लास्ट में जो हंड्रेड टाइगर है अगर वो बच जाता है तो उससे भी इस बच्चे को खतरा हो सकता है, क्योंकि वही इनके मृत्यु का कारण बनेगा। उनको ऐसा लगा था कि क्या पता एस्ट्रोलॉजर की बात सही हो जाए, इसलिए अपने स्टेट में वो टाइगर हंट बैन कर दिए। एक समय की बात है, एक हाई रैंक वाला ब्रिटिश ऑफिसर प्रतिबंधपुरम में टाइगर हंट करने के लिए आया और ये बात वो महाराजा के सामने व्यक्त किया, लेकिन महाराजा इसके बात को डिक्लाइन कर दिया। इसकी वजह से ब्रिटिश ऑफिसर थोड़े से नाराज भी हुए और चूंकि ब्रिटिश जिस समय राज करते थे तो वो गुस्से के मारे बहुत सारी चीजें कर सकते थे, जैसे हमला करना, युद्ध करना। तो इस चीज के लिए महाराजा ने ऑर्डर दे दिया कि उनके स्टेट में किसी प्रकार का कोई भी अराजक तत्व नहीं फैलना चाहिए, क्योंकि ब्रिटिश ऑफिसर उस समय गुस्सा हो गया था। जो महाराजा थे पचास डायमंड रिंग जो कि तीन लाख रुपए का था, वो उस ऑफिसर के वाइफ को गिफ्ट किया। दस साल बीत गए, महाराजा सत्तर टाइगर्स को मार गिराए। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि प्रतिबंधपुरम में कोई टाइगर बचा ही नहीं। क्योंकि उनको अपना टारगेट हंड्रेड का कंप्लीट करना था, इसलिए उन्होंने एक ऐसे लड़की से शादी किया जो कि रॉयल फैमिली से बिलोंग करती थी, अलग स्टेट में रहती थी और वहां पे टाइगर्स थे। तो उनका टारगेट था कि हमें हंड्रेड टाइगर किल करना है। सत्तर वो पहले ही मार चुके थे और बाकी बचा हुआ अपने ससुराल के जंगलों में उन्होंने मारने का टारगेट फिक्स किया। जब भी वो अपने ससुराल जाते थे तो उनका टारगेट रहता था कि वो पांच से छह टाइगर हर बार मारे, और इस तरीके से धीरे धीरे करके वो निन्यानवे टाइगर का खात्मा कर दिए। लेकिन जो सौवा टाइगर था उसको वो फाइंड नहीं कर पाए, और सौवा टाइगर जब वो खोज नहीं पाए तो बहुत ज्यादा आक्रोशित हो गए और अपने दीवान को धमकी दिए कि अगर तुम बचना चाहते हो तो तुम लास्ट टाइगर कहीं से भी खोजो। अब चूंकि दीवान डर गया था, सहम गया था महाराजा के उस धमकी से, तो वो अपना दिमाग लगाया और सर्कस में गया और वहां से एक ओल्ड टाइगर उठा लाया और बहुत जद्दोजहद के बाद वो उस ओल्ड टाइगर को फॉरेस्ट में ले जाके छोड़ दिया। और उसके बाद वो महाराजा से टाइगर के बारे में बताया। महाराजा ये बात सुनने के बाद वो गए और उस टाइगर को शूट किए। टाइगर बूढ़ा था भी, टाइगर वहां पे अचेत पड़ गया। ये बहुत ज्यादा खुश हुए अपने उस जीत के लिए कि जो एस्ट्रोलॉजर्स प्रेडिक्ट किए थे वो गलत साबित होते हुए दिख रहा। चूँकि महाराजा को ऐसा लगा कि वो मर चुका है, लेकिन जो गोली उन्होंने चलाया था वो गोली मिस कर गया था। टाइगर अभी ज़िंदा था, वो डर के मारे कोलैप्स करके गिर गया था। ये बात उनके मंत्री संतरी को सबको पता था, लेकिन उनके अंदर थोड़ा सा भी हिम्मत नहीं था कि ये सच्चाई महाराज को बता सके कि टाइगर अभी ज़िंदा है। अंततः महाराजा बहुत ज़्यादा खुश थे और उनके पुत्र का जन्म दिवस था। तो तोहफे के रूप में उनका पुत्र उनसे लकड़ी का टाइगर खरीदने को बोला और उन्होंने एक लकड़ी का टाइगर उसके लिए वो मंगाए ताकि उसे वो गिफ्ट के रूप में दे सके। क्योंकि वो लकड़ी का जो टाइगर था, उसका जो एज था, वो सॉफ्ट नहीं था, वो रफ था और उससे खेलने के दौरान उनके हाथ में चोट लग जाता है और इन्फेक्शन फैल जाता है और उस इन्फेक्शन की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पे हम लोग ये देख पाते हैं, जो बात एस्ट्रोलॉजर्स ने कहा होता है कि जो हंड्रेड टाइगर है, उसके वजह से ही उनकी मृत्यु होगी और फाइनली ये चीज़ यहाँ पे क्लियर भी हो जाता है, क्योंकि जो एस्ट्रोलॉजर होते हैं, वो ये प्रिडिक्ट नहीं किए होते हैं कि रियल टाइगर से उनकी मृत्यु होगी या खिलौने वाले टाइगर से मृत्यु होगी। लेकिन ये कंफर्म था कि सौवे नंबर का जो टाइगर होगा, उनके द्वारा इनकी मृत्यु होगी, क्योंकि जिस टाइगर का शिकार उन्होंने किया था, वो वाकई में अभी ज़िंदा था, मरा नहीं था। ऐसे देखने में जो हंड्रेड टाइगर है, वो ये लकड़ी का टाइगर होता है। और फाइनली इस कहानी से हमको एक शिक्षा मिलती है कि अगर कुछ भी हमारे भाग्य में पहले से लिख दिया गया है, उस चीज़ को हम कितना भी चाहे बदल ले, वो पॉसिबल नहीं हो सकता। जो लिखा है वो होगा ही। और फाइनली यहाँ पे आपका ये स्टोरी समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.